हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं DDev Plastiks Industries Ltd से रिलेटेड। शेयर की अगर हम बात करें तो क्या हमने इससे रिलेटेड वीडियो बनाई है, तो एक बार चेक कर लेते हैं तो आपको यहाँ पर पता चलेगा। ये शेयर हम 44 रुपीज़ से देते हुए नजर आए हैं, ठीक है। Five X return in ten months जब से हमने दिया है। 44 रुपीज़ का दमदार स्टॉक एक साल पहले दिया था, ठीक है ना। उससे प-, 5 महीने पहले भी दिया था, एक साल पहले भी दिया था, तो काफ़ी बार हमने यहाँ पर वी-, अ, वीडियो बनाई थी और इससे रिलेटेड हमने यहाँ पर बातें करी थी, ठीक है ना। और आप देखोगे तो लगभग लगभग अच्छे खासे रिटर्न यहाँ पर आप देख, देखते रहोगे 44 रुपीज़ से, तो अच्छे खासे चार पाँच गुना यहाँ पर पैसे बनते हुए नजर आ चुके हैं। तो पहली बात इस चीज़ को ध्यान रखिएगा कि एक अच्छा खासा रनअप हो चुका है शेयर में, ठीक है। दूसरी बात ये याद रखिएगा कि शायद इसमें एक रैली और पेंडिंग है, ठीक है। एक रैली पेंडिंग होने के बाद इसमें एक गिरावट आती हुई दिखाई दे सकती है, उसकी बात हम यहाँ पर आगे करेंगे। तो सबसे पहले आगे बढ़ते हैं और DDev प्लास्टिक इंडस्ट्री से रिलेटेड बातें करते हैं। मैं क्यों ऐसी बातें कर रहा हूँ वो हम जानेंगे, बट इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि I am Smallcap Investor, जो कि हम यहाँ पर छोटे-छोटे शेयर बताते रहते हैं, तो उसलिए आप यहाँ पर SUBSCRIBE कर दीजिए, बेल आइकन को हिट करिए, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिए, ताकि आपके साथ चीजें ना छूटे। आपसे चीजें छूटेंगी तो कहीं ना कहीं आपका लॉस होता हुआ नजर आएगा। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, सीखने के पर्पज से ये वीडियोस बनाई जाती है, तो आप केवल सीखिए और इन वीडियोस को जाके देखिए, वीडियोस में सीखने का मौका मिलेगा। अगर किसी को डीपली सीखना है, किसी को ऐसे सीखना है कि हाँ यहाँ पर पैसा बने ही बने, ठीक है, आ, आपको स्टॉक मार्केट के बारे में पता चल जाए कि कब शेयर भागेगा, कब शेयर नहीं भागेगा, गिरेगा, कौन सा शेयर गिरेगा, लेना है नहीं लेना है, ये सब चीज जानना चाहते हैं ना, तो आपके लिए एक कोर्स डिजाइन किया, basics to advance technical research fundamental, कब शेयर को लेना है, कब शेयर को बेचना है, क्यों लेना है, क्यों बेचना है, कब लेना है, कब नहीं लेना है, वो सारे के सारे आंसर्स आपको मिलते हुए नजर आएंगे। और वो कहाँ मिलेंगे, हमारे कोर्स करने के बाद। बीस हजार रुपये का कोर्स है, वन टू वन क्लासेस होगी, हैंड होल्डिंग मिलेगी, आ, 3 मंथ्स की strategy use in stock market, online notes. एक बार कोर्स किया तो पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप सिंपली क्या करेंगे, फिर आप खुद ही यहाँ पर काम करते हुए नजर आएंगे। इस कोर्स को करने के बाद 6 महीने से 1 साल का एक्सपीरियंस मार्केट का आपको यहाँ पर बता देगा कि मार्केट का क्या हाल चाल चल रहा है। अगर ये बारीकियां सीख गए तो फिर स्टॉक मार्केट में तो पैसा फिर अपने आप बनता ही है, आपको ही पता है, फिर अब बस आपको टाइम देना है। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए, ठीक है ना। यहाँ पर हम सबसे पहली बात तो कोर्स कराते हैं, इस कोर्स की इंक्वायरी ले लीजिए कि क्या-क्या टॉपिक होने वाले हैं, सारे topic A to Z topic होने वाले हैं। साथ में अगर हम आपको यहाँ पर साथ में काम करना है, पोर्टफोलियो बड़ा है, जॉब में काम करते हैं, टाइम नहीं मिल पाता कि कब रिसर्च करें कब रिसर्च ना करें, बट पैसा डालना चाहते हैं, तो इन नंबरों को नोट कर लीजिए।
और हमारा यहाँ बेसिक टू एडवांस कोर्स करिए, ठीक है ना, आपको यहाँ पर चीजें समझ में अपने आप आती हुई नजर आएगी। तो हम क्या बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं DDev प्लास्टिक की, ठीक है ना। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, इस चीज को याद रखिएगा। तो सबसे पहले स्मॉल कैप शेयर है, इक्कीस सौ इकहत्तर करोड़ रुपए की मार्केट कैप है और जब इस शेयर को यहाँ पर हमने पहली बार बताया था ना, तब एक हजार करोड़ रुपए से भी कम की मार्केट कैप थी, ठीक है। तो इसे ही कहते हैं कि सही टाइम पे शेयर को लिया, लेके यहाँ पर पैसा बनाया और पैसा बना के चुपचाप निकल गए। इस तभी पैसा बनता है बड़े-बड़े लोगों का। आ, पड़-, पकड़े रहोगे एक शेयर को तो याद रखिएगा वो पैसा नहीं बनता हुआ नजर आएगा। मैन्युफैक्चरिंग प्लास्टिक कंपाउंड से रिलेटेड कंपनी काम करती है, ठीक है ना। यहाँ पर आप देखेंगे अलग-अलग, जैसे फुटवेयर के लिए जो कंपाउंड यूज होता है, ठीक है, केबल्स के लिए जो कंपाउंड यूज होता है, anti fab engineering plastic for automobiles, engineering plastic for appliances, ठीक है ना। ये जितनी भी चीज़ों से रिलेटेड जो कंपाउंड यूज होते हैं ना, वो ये कंपनी बनाती हुई नजर आती है। मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी आप देख सकते हैं, अच्छी खासी मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी है, न्यू फैसिलिटीज इनकी है। क्लाइंट की बात करें तो जितने भी केबल, ठीक है, फुटवेयर से रिलेटेड जितने भी शेयर है वो इनके क्या है, क्लाइंट्स है बढ़िया, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बड़े बड़े नाम है, के ई आई, फिनोलेक्स, एंकर, ठीक है, अपार इंडस्ट्री, हैवेल्स, ये सारे इनके क्लाइंट है। इसके अलावा यहाँ पर आप देखना चाहते हैं डीमर्जर भी होता हुआ नजर आया, उसके बाद ये शेयर लिस्ट होता हुआ नजर आया। तो ये सारी की सारी बातें हैं। और चीज़ों को जानना है तो इनकी वेबसाइट पर जाइए, वेबसाइट पर जाओगे तो इनके प्रोडक्ट से रिलेटेड आपको पता चल जाएगी कि केबल के रिलेटेड कौन से प्रोडक्ट हैं, ठीक है, वो आपको एक आइडिया लगता हुआ नजर आएगा। ऑटोमोबाइल से रिलेटेड कौन से यहाँ पर ये प्रोडक्ट इनके प्रोडक्ट है जो यहाँ पर उसमें काम आते हैं, फुटवेयर के लिए कौन से प्रोडक्ट है, वो सब ए टी ए टू जी आपको यहाँ पर चीज़ें समझ में आ जाएगी। अब आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर देखते हैं कंपनी के फाइनेंशियल्स। तो आपको समझ में आएगा मार्केट कैप इक्कीस सौ इकहत्तर करोड़ रुपए का मार्केट कैप है, तो मतलब छोटी कंपनी है, ठीक है। जब छोटी कंपनी की बात करूं तो याद रखिएगा अभी तो आपको भागता हुआ दिखाई दे रहा है, कोई परेशानी नहीं है, बट कभी ऐसा टाइम भी आ सकता है कि ये शेयर गिरता हुआ नजर आए और जहां से शुरू हुआ था वहीं पर ही आ जाए, तो इसमें चौंकिएगा मत, ठीक है ना। ये सिक्लिकल कभी-कभी ये स्टॉक्स होते हैं क्योंकि ये सारी मोस्टली इंडस्ट्री ऐसी ही काम करती हुई नजर आती है। पी की बात करें, चौदह का पी है, इंडस्ट्री का पी थर्टी टू का है, तो पी क्या है अभी भी सस्ता नजर आता है, ठीक है ना। अभी भी यहाँ पर हम बात करें पी रेशो कम है, बट पी के बेस पे कभी काम नहीं करते, इस चीज को भी हमेशा याद रखिएगा। आर ओ सी आर ओ ई ठीक ठाक नजर आता है, but R O C R O E कब चेंज हो जाए वो प्राइस के साथ साथ चेंज होती रहती है, इस चीज को याद रखिए। डेट फ्री शेयर है, कोई क्लोजिंग नहीं है, पॉजिटिव बात है। टू फोर्टी फोर रुपीज का यहाँ पर फिफ्टी टू वीक हाई भी लगाया है। बुक वैल्यू की बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे कि कंपनी की बुक वैल्यू 54 है, 267 की इंट्रेंसिक वैल्यू है, तो यहाँ से यहाँ तक भी आप देखोगे तो अच्छा खासे आपके 30% के आसपास के रिटर्न बन जाएंगे। दूसरी बात अगर हम बात करें तो देखिए कुछ टाइम पहले ही यहाँ पर बोनस मिलता हुआ नजर आया था वन रेशो टेन का, ठीक है, टेन शेयर पे वन शेयर यहाँ पर मिलता हुआ नजर आया था। मर्जर यहाँ पर डी मर्जर होता हुआ नजर आता है के कल्पना इंडस्ट्री के साथ। डिविडेंड की बात करें तो कंपनी डिविडेंड भी यहाँ पर अच्छा खासा देती हुई नजर आ रही है। तो ओवरऑल हम देखें तो सब कुछ क्या नजर आता है, अच्छा नजर आता है।
साथ में अच्छा क्या नजर आता है, अच्छा ये नजर आता है कि कंपनी की जो सेल्स है अच्छी खासी सेल्स होती हुई नजर आ रही है। बट यहाँ पर आप देखोगे कि अब धीरे धीरे सेल्स कम होती हुई नजर आ रही है ईयरली बेसिस पर भी, ठीक है। यहाँ पर आप देखोगे कंपनी का प्रॉफिट, वो ऑपरेटिंग प्रॉफिट अच्छा खासा जनरेट किया है कंपनी ने, कहीं ना कहीं एक्सपेंसेस पे लगाम लगा दी होगी, ठीक है। यहाँ पर हम देखें नेट प्रॉफिट, तो कंपनी का नेट प्रॉफिट यहाँ पर अच्छा खासा बढ़ता हुआ दिखाई दिया है, highest ever net profit, okay, operating profit. Margin की बात करें तो मार्जिन भी कंपनी के अच्छे खासे ईयरली क्वार्टरली बेस पे आ रहे हैं। तो ओवरऑल कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा है। क्या ये परफॉर्मेंस एज सच सस्टेन रहेगा, ये एक क्वेश्चन मार्क है, तो इस चीज को थोड़ा सा याद रखिएगा। ईयरली बेस पे देखें तो ईयरली बेस पे परफॉर्मेंस, ठीक है ना, लगभग लगभग थोड़ा सा ही बढ़ता हुआ नजर आया है, ठीक है। प्रॉफिट यहाँ पर अच्छा खासा जनरेट हुआ है। रिजर्व्स की बात करें, कंपनी के पास अच्छे खासे रिजर्व्स है 554 करोड़ रुपीस के। बोरोइंग की बात करें, बोरोइंग थोड़ी सी कंपनी की क्या हुई है, कम होती हुई नजर आई है, जो कि क्या है, पॉजिटिव बात है। वर्किंग प्रोग्रेस में केवल 2 करोड़ रुपए लगाते हुए नजर आए हैं, तो ये 2 करोड़ रुपए कुछ ज़्यादा नहीं है, इस चीज़ को याद रखिएगा, ठीक है ना। तो जब कंपनी को आगे बढ़ना होता है ना तो कैपिटल एक्सपेंडिचर पे ज़्यादा खर्च करती है। जब कैपिटल एक्सपेंडिचर पे खर्च करेगी तो फिर हम सोच सकते हैं हाँ कहीं ना कहीं आगे कंपनी का भविष्य और ज़्यादा अच्छा हो सकता है। तो कहीं ना कहीं इस चीज़ को थोड़ा सा मायने रखे रखता है। कैश है 16 करोड़ रुपए का, ऑपरेटिंग प्रॉफिट से यहाँ पर कैश भी अच्छा खासा यहाँ पर दिखाई देता है। एज वेल एज यहाँ पर आप देखोगे डेटर्स डे थोड़े से कम होते हुए नजर आए हैं। प्रमोटर्स की होल्डिंग की बात करें तो 75% के शेयर प्रमोटर्स के पास है। एफ की होल्डिंग ना के बराबर है। पब्लिक की होल्डिंग की बात करें तो पब्लिक की होल्डिंग 24% है। उसमें यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इन इस पर्टिकुलर ग्रुप ने 8% के शेयर ले रखे हैं, जो कि मेरे ख्याल से प्रमोटर्स की कंपनी है। लाइव ये जो टेक्सटाइल प्राइवेट है ये 3.83% की शेयर है। तो यहाँ पर देखिए शेयर कम होते हुए नजर आए हैं। और पीएफ जो एजुकेशनल फंड है वो यहाँ पर 1.6 से सिक्स फाइव परसेंट की होल्डिंग यहाँ पर रखते हैं, ठीक है ना। और यहाँ पर आप देख सकते हैं सब चीज़ यहाँ पर अच्छी खासी चीज़ें यहाँ पर दिखाई देती हैं। आ, तो ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात करें तो अभी फिलहाल परफॉर्मेंस अच्छी खासी है, ठीक है। क्या ये सस्टेन करेगी, ये एक क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो इसलिए याद रखिएगा एक दो क्वार्टर का ही खेल मैं यहाँ पर कहूँगा कि अब इस कंपनी में बच रहा है। एक दो क्वार्टर, एक रैली, दैट्स इट. और उसके बाद मेरे ख्याल से ये शेयर में एक बड़ी गिरावट होती हुई नजर आ सकती है, तो उसके लिए भी थोड़ा सा प्रिपेयर रहिएगा, ठीक है ना। तो सबसे पहली बात, बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है। अगर मैं यहाँ पर कह रहा हूँ कि गिरावट हो सकती है तो ये मेरा पर्सनल परसेप्शन है, ठीक है ना। ये शेयर भाग सकता है तो ये भी मेरा पर्सनल परसेप्शन है, ठीक है ना। तो आपको एज अ ट्रेडर मैं बता रहा हूँ कि आपको क्या करना चाहिए, एज अ बायर बता रहा हूँ कि मैं आपको क्या करना चाहिए, बट इसे एजुकेशनल पर्पज से लीजिएगा। मैं किस बेस पे बात कर रहा हूँ उस बेस से लीजिएगा, अदरवाइज आपको यहाँ पर मेरे अकॉर्डिंग काम करने की जरूरत नहीं है। इस चीज़ को हमेशा याद रखिएगा। अब बात करते हैं यहाँ पर चार्ट से रिलेटेड, बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, I am Smallcap Investor को SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल आइकन को हिट करिए, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिए।
बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें, चीज़ों को सीखे, सीखने के तरीके बता रखे हैं COURSE एज वेल एज यहाँ पर वीडियोस, और COURSE में सीखेंगे तो COURSE में सीखेंगे तो अच्छा खासा पैसा बनाएंगे। COURSE की यहाँ पर प्लेलिस्ट में जाएंगे ना तो आपको दिखाई देगा प्लेलिस्ट में यहाँ पर अच्छी खासी चीज़ें यहाँ पर बना बना के आपके लिए रख रखी है। अब बात करते हैं आगे, फीडबैक यहाँ पर है और किसी को साथ में काम करना है तो नंबर को यहाँ पर कॉल मैसेज करिए, चीज़ों को आ, बात करने के कोई पैसे नहीं है, ठीक है ना। आप कुछ भी चीज़ हम मुझसे एक बार पूछ सकते हो। बात करते हैं यहाँ पर, तो हम यहाँ पर देखते हैं एक लंबे टाइम से लगभग लगभग छः महीने हो चुके हैं, छः महीने से ये शेयर एक ही जगह पर क्या करता हुआ नजर आ रहा है, एक जगह पर यहाँ पर घूमता हुआ नजर आ रहा है, कंसोलिडेट करता हुआ नजर आ रहा है, कोशिश कर रहा है बार बार जाने की। और यहाँ पर आप देखोगे ना ये डबल टॉप भी बनाया है, ठीक है। डबल टॉप थोड़ा सा खतरनाक होता है, बट एज सच यहाँ पर कंपनी के फंडामेंटल अच्छे हैं तो यहाँ पर uh, यहाँ पर टेक्निकल उस तरीके से काम नहीं करेंगे, दूसरे तरीके से यहाँ पर काम कर सकते हैं। अगर किसी को यहाँ पर लेना है तो सबसे पहली बात तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, इस चीज को याद रखिएगा, बार बार इस लाइन को रिपीट कर रहा हूँ। अगर कोई यहाँ पर एंट्री कर भी लेता है तो एक स्टॉप लॉस जरूर फॉलो करिएगा, कितने रुपए का, वन नाइन्टी फाइव रुपीज का, वन नाइन्टी फाइव रुपीज का स्टॉप लॉस फॉलो करिएगा। स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस है, यहाँ से नीचे गिरे बेच के निकल जाइएगा, ठीक है ना। कुछ नहीं जाता, थोड़ा ब्रोकरेज जाएगा, थोड़ा लॉस जाएगा, क्यों? क्योंकि अगर चीजें गिरी तो एक सौ तिरसठ पे भी आ सकती है। बट जैसे कि मैंने कहा है कि एक रैली शायद पेंडिंग है, ठीक है, वो रैली कैसे होगी और यहाँ से अगर चीजें चलती है और यहाँ से ऊपर चलती है तो ये शेयर जैसे ही 244 का लेवल जो ये निकालेगा ना, तो मुझे लगता है कि एक रैली होती हुई नजर आएगी, जो कि इस शेयर को कहाँ तक लेके जा सकती है, जो कि इस शेयर को आप देखोगे ना शायद चार सौ रुपये तक की जर्नी तक यहाँ पर लेके जा सकती है, ठीक है। चार सौ रुपये तक भी लेके जा सकती है, यहाँ पर थ्री हंड्रेड तक भी लेके जा सकती है, थ्री सिक्सटी तक भी। ऐसा जरूरी नहीं है कि चार सौ रुपये ही, बट हाँ इतनी रैली शायद होती हुई नजर आ सकती है। और उसके बाद जैसे ये शेयर गिरना शुरू करेगा तो ये दोबारा इस लेवल पे आता हुआ दिखाई दे सकता है आने वाले टाइम में, और फिर एक लंबे कंसोलिडेशन के लिए जा सकता है। वो सब चीज डिपेंड करेगी कंपनी के फंडामेंटल्स पे, ठीक है। बट अभी क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, निकल जाने दीजिए एक लेवल को, ठीक है। तो पंद्रह बीस परसेंट एक ट्रेड की तरह यहाँ पर लीजिएगा, ठीक है। इन्वेस्टमेंट यहाँ पर इसे बनाइए मत अभी, ठीक है। तो एक ट्रेडर्स की तरह यहाँ पर सोचिएगा, बस ये ट्रेडिंग वाला ही स्टॉक अभी मेरे हिसाब से फिलहाल के लिए रहा है, क्योंकि आ, मार्च या मार्च से पहले या मार्च के थोड़े से टाइम बाद मुझे लगता है कि ये शेयर में एक गिरावट होगी। बट बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को सीखना है। मुझे जो लगता है वो मैंने अपना व्यू आपको दे दिया है, बाकी आपको क्या करना है वो आप खुद की स्टडी करें, सीखे, ठीक है। सीखने का तरीका बता रखा है और चीज़ें अच्छी लगे तो लाइक COMMENT शेयर करिएगा, SBSCRIBE करिएगा, ताकि हम और मेहनत कर सके और ज़्यादा आपके लिए काम कर सके, आपको सिखा सके, ठीक है। हम सिखाते रहेंगे, ठीक है। आप हमें प्यार देते रहिए। Thank you so much, God bless.